नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होती है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, भारतीय घरों में कटहल की सब्जी बहुत ज़्यादा बनाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, कुछ लोग इसे फल के तौर पर देखते हैं। इसे दुनिया में सबसे बड़े फलों के रूप में जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, कटहल का सेवन न सिर्फ सब्जी बनाने में बल्कि अचार, पकौड़े, कोफ्ते आदि बनाने में भी किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, पका हुआ कटहल काफी पसंद किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, कटहल में ढेरों ऐसे तत्व होते हैं जो शरीर की कई आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। इसमें vitamin A, vitamin B, vitamin C, thiamine, magnesium, calcium, iron, zinc, potassium, manganese प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, इन सब के अलावा इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर भी होता है। अच्छी बात तो ये है इसमें कैलोरीज नहीं होती। ऐसे में दोस्तों ये हार्ट से जुड़ी समस्याओं में काफी फायदेमंद होता है। जी हाँ दोस्तों, आइए अब आपका वक्त ज़ाया ना करते हुए जल्दी जल्दी फटाफट से जान लेते हैं कि कटहल के कितने फायदे होते हैं। जी हाँ दोस्तों, कटहल में पाए जाने वाला पोटेशियम हार्ट से जुड़ी सारी बीमारियों को सुरक्षित रखता है। उच्च रक्तचाप के मरीजों के लिए यह बहुत ज़्यादा पसंदीदा होता है और बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। यह आयरन का एक अच्छा स्रोत होता है जिसकी वजह से Anemia से बचाव होता है। साथ ही इसके प्रयोग में ब्लड सर्कुलेशन भी सही रहता है। Asthma के इलाज में भी यह एक कारगर औषधि की तरह कार्य करता है। कच्चे कटहल को पानी में उबालकर छान ले। जब इसका पानी ठंडा हो जाए तो वह इस पानी को पी ले। नियमित रूप से ऐसा करने से Asthma के रोगियों को बहुत ज्यादा आराम मिलता है। इससे पाए जाने वाले कई खनिज हार्मोन्स को नियंत्रित करने में भी यह काफी कारगर उपाय है। कटहल में मैग्नीशियम भी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है जिसकी वजह से यह हड्डियों को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखने में काफी मदद करता है। कटहल में पाए जाने वाले विटामिन सी की वजह से वजन कम होने में बहुत ज़्यादा मदद मिलती है और प्रतिरोध क्षमता अच्छी बनी रहती है। कटहल में सबसे अच्छा फ़ायदा यह होता है कि इसमें भरपूर रेशे होते हैं जो पाचन क्रिया को बेहतर बनाए रखने में काफ़ी मदद करते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने कटहल के कितने फ़ायदे हैं। तो दोस्तों, आज ही मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें क्योंकि हमें कुछ ऐसे और वीडियोस बनाने की बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिलती है।